मतलब जन्म से लेके ब्याह हो तो गाय चाहिए बालक का जन्म हुआ हो तो पंचामरत चाहिए कौन सा ऐसा शुबकार है जिसमें गाय नप पूजी जाती है और गाय के अंदर वातसल्य इतना है कि आप उस वातसल्य को समझे क्या है गीता प्रेस गोरगपुर शायद आपने गाम सुना हो भारतिय धर्म की पुस्तकों के लिए सबसे प्रख्यात प्रिंटिंग प्रेस है भाई श्री ने उसका शुबारम किया था तो उनके द्वारा एक बड़ी सुन्दर छोटी सी ही पुस्तक है छोटी सी बुख है गव सेवा के अंक मतलब माफ करिये गव सेवा के चमतकार गव सेवा के अंक थोड़ी बड़ी है पर गव सेवा के चमतकार एक छोटी सी पुस्तक है और उसमें कई सारे उधारन हैं गाय के महिमा के रियल उधारन जो सत्यता में घटे हैं वैसे उधारन उसमें एक छोटी सी कहानी आती है शायद आपने शहर का नाम सुना हो इंदौर मध्य प्रदेश में पढ़ता है मध्य प्रदेश के इन दौर में एक बहुत बड़ी महरानी हुई देवी अहिल्या बाई एक बहुत बड़ी वीरांगना थी राणी थी तो इनका नाम पूरे राज्य में इसलिए प्रशिद्व था कि ये निरने बड़ा कठोर करती एक बार कोई पापी पकड़ लिया जाये तो उसको छोड़ती ने और इनोंने अपने राज के चोराहे पर एक राउंड अबाउट था उस सरकल पर एक घंटी लटकाई हुई थी और कहा हुआ था कि अगर मेरी प्रजा में से किसी को कभी लगे कि उसके साथ अन्याय हुआ है उसके साथ गलत हुआ है तो आकर ये घंटी बजा दे मैं खुद उसे बुला करके अपने पास निरने करूंगी और उसे दंड दूंगी गंटी लटकी हुई थी एक दिन क्या हुआ रानी अहिल्या बाई का खुद का बेटा रथ लेके जा रहा था और जैसे रथ चला रथ के आगे एक गव माता का नवजात अभी अभी जन्मा हुआ बचला रथ के पईये के नीचे आ गये और वो मारा गया अब मरा रानी का बेटा इसके खिलाफ कौन अवाज उठाए कौन कहे कि रानी तेरे बेटे ने एक गाय के बच्छडे को मार दिया सब ने देखा पर सब चुप रहे हैं तब साज होते ही गाय आई और गाय ने जाकर के उस घंटी को अपनी मुह से पकड़ के जोड़ जोड़ से हिलाना शुरू कि जोड़ जोड़ से हिला तो रानी ने तुरन दूतों को बेजा जाओ देखो किसके साथ अन्या हुआ हुआ जा के बताया कि देभी वो तो गाय हैं अब यह क्या बोलेगी यह क्या बताए रानी ने कहा मुझे पता है इसके साथ कुछ हुआ है गाय बेकार में व्यर्थ में कोई काम नहीं करती है पता करो क्या हुआ हुआ है बस इतना ही सुना और आदेश दे दिया जिसने भी उसको रत से कुचल के मारा उसको भी रत के नीचे कुचलवा के मरवा दो ये मेरा आदेश अब दूतों ने आपते हुए कहा कि रानी आप क्या बोल रहे हैं आप जानती हैं वो कौन है आपका अपना बेटा है उसने उसने उसके रत से गाए का बच्छडा मरा एक पल तो रानी को थोड़ा लगा क्या करूं लेकिन फिर कहा चाहे मेरा बेटा क्या मैं स्वयम भी हूँ तो जो दंड मैंने दे दिया सो दे दिया जाओ उसे रत के नीचे मरवा दो पूरी प्रजा ये सची घटना है पूरी प्रजा एखटी हो गई रत लाया गया राजकुमार को बीच सडक पर खड़ा किया रत आगे बढ़ा लेकिन जो रत सवार था वो एकदम घबरा गया क्या करूं राजकुमार को कैसे मारूं रत से कूद गया महरानी मेरे बस की बात नहीं मैं नहीं कर सकता आपको जिससे कराना करा लो कोई राजी नहीं हुआ तो रानी खुद रत पर चड़ी और उसकी लगाम पकड़के आगे बढ़ी रत बढ़ता गया बढ़ता गया उस राजकुमार के उपर चड़ने ही वाला था कि गाय आकर के रत के सामने खड़ी हो रत के सामने खड़ी, और खड़ी भी कैसे हुई, हिंदी भाशा में कहते, एक सीधा खड़ा होना, एक आढढा खड़ा होना, आढा मतलब तेढा, आढ़ी आकरके खड़ी हो गई, तो जिस स्थान पर वो गाय आड़ी खड़ी हुई आज भी आप इंदोर चले जाएए इंदोर में आज भी वो चौराया है और उस चौराहे का और उस मार्किट का नामी आड़ा बजार है गाए आड़ी खड़ी हुई इसलिए उस बजार का नामी आड़ा बजार रख दिया गया ताकि लोग इस नाम से जाने कि क्या हुआ था यहां पर तो लोगों ने जाकर के रानी को प्राथना की है रानी देखो गाए ने तुम्हारे बेटे को माफ कर दिया है आप भी माफ कर दो क्योंकि गाए जानती है मेरा बेटा मरा मेरा बचड़ा मरा मुझे कितना दुख हुआ रानी का मरेगा इसको कितना दुख होगा इसलिए स्वयम उसकी रक्षा के लिए आगया के खड़ी दो ऐसे कितने उधारन गव माता की कृपा के वादसले के इसलिए मेरी प्रार्थना है आप सभी से कृपया गाए को केवल अर्थ से जोड़ के कभी मत देखिए गाए ध्यान रखना कि गाए से पैसा तो आ सकता है लेकिन अगर धीरे धीरे समय निकल गया तो पैसों से भी गाए नहीं आएगी जिस कदर आज गोहत्या बढ़ रही है आपको अगर आखड़े नहीं पता हो तो भारत वर्ष में आज की डेट में भी पचास हजार गोवन्ष रोज मरता है और 35,000 कतल खाने है 35,000 स्लोटर हाउज आज भी चल रहे हैं भारत वर्ष में कहां से लाएंगे पैसों से गाए खरीद पाएंगे कितनी प्रकार की मुझे याद नहीं लेकिन 80 से 90 प्रकार की नसल हुआ करती थी पहले के समय में आज केवल 6 प्रकार की नसल बची मूल रूप से ये भी नश्ट होंगी एक दे ये भी नश्ट होंगी नंद बावा के समय में 9 लाख गईया थी आज गिन लीजे कितनी गईया है